असलाम वल्कुम नाजरीन मैं आपकी शेफ एसन जे आज आपके लिए मुर्च चना दाल धाबा स्टाइल लेके आई हूँ बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है ये मेरे एक सस्क्राइबर की फर्माईश थी तो लीजिए आपकी फर्माईश पूरी हो रही है तो चलते हैं इं 20 kg दाल है जिसे मैंने ओवरनाइट सूप कर दिया था और उसके बाद मैंने इसे नमक और हल्दी डाल के अबाल लिया है और आप देख सकते हैं कि ये इतनी गली है इस तरह आराम से जब हम प्रेस कर रहे हैं तो ये टूट रही है लेकिन बिलकुल नहीं गई है इसके इसका कोई परपस नहीं है बहुत जादा तेज नहीं है आप अपने हिसाब से देख लिजिएगा गरम मसाला साब उदगर मसाला में हम तेज पता ले रहे हैं आप पास बड़ा हो तो एक ले लीजिएगा ये दालचीनी का छोटा टुकड़ा है बड़ी लाइची है तीन ल पाकिस्तान में नहीं मिलता आइथिंक मिल जाता होगा मैं खुद क्योंकि बाहर रहती हूं तो बाहर तो ये आसानी से अवेलेबल है लोग इसके वारे में जो कुछ कहते हैं लेकिन अगर जैसे ये डिश हम बना रहे हैं धाबा स्टाइल की तो बाहर रेस्टरॉंस में जि अजीनो मॉटो 1 टीपोन लाल मिर्च 1 गरम मसाला वन टेबल इस्पोन धन्या पाॉडर है य। यहाफ टीपोन हल्दी है वन टीपोन नमक हम इसमें डाल चुके हैं और हमने क्यूंकि से ड्रें किया है याई जितना एक्सेस पानी था हमने निकाल दिया तो इसमें नमक इतन अधनिया आपकी चुआए से जितना आप डालना चाहें डालने तो अच्छा लगता है इसके अलावा दो टी स्पून लेशन अदर का पॉडर और और वन टी स्पून भरकर यह कुसूरी में थी है और अब हम चलते हैं अपनी कूपिंग की तरफ जी नाजीन सबसे पहले हम इसमें तेल शामिल कर रहे हैं और तेल के बाद हम इसमें यह प्यास दाब देंगे मेरा पैन क्यूप के गरम हो चुका था तो तेल पॉरन ही गरम हो चुका है प्यास को हम गोल्डन ग्राओ प्यास को हम गोल्डन ग्राओ यह देखे है नाजीन यह प्यास हमारी काफी हद तक राउन हो गई है और अप में यह खड़े मता देता है देखाई तक फोड़ा सा यह पट्च है यह मैंने मीडियम तो लो आच पे प्यास प्राइब की है और इसको मैंने अज लो कर दिया है प्यास इतनी हो चुकी है इसमी हमें चाहिए थी आगा में दशना देखाई स्यास फोड़ी सौची हो जाए तो फिर आख हम इसमें यह चिकन शामिश करने दो चिकन के मैंने छोटे ही पीसिस रखता है इतना इसको थोनेंगे के हम इसका क्लर शेंच हो जाए और शिकन पक जाए आज अपने फिन मीडियम तो लो करें कुछ करें तो अब देखें आवी कि अजिकन का कला भूब केंच नीच चूपा है आप मैं इसमें चिमार्त चामिल करूंगे करेंगे और ये किसे सारे केम मसाले ये भी में अचाम करेंगें बहुत रीची और सिंपली रेसिकी है अब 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 तक पकाओंगी जब तक मेरे चिमाटर ची तरह गल आजाएं और ये इसी पानी में गल जाएंगे मैं आज प्लकुल हलक करती है ये देखें नाजरीन किसकदर पानी निकल आया है कि माटर बल को खुल चुके हैं अब मैं इसको आज तेज कर दूँगी और इसको खुश करूँगी और इसको हम भून देंगे फिसके साथ साती मैं इसमें अब ये दही भी शामिल करते हैं तो टेबल स्पूंद दखी निसमें करते हैं और आज हम इसलिए टेस करते हैं काई निसमें साथ पानी बल को खुश पूर चुका है आपके से खून से खूंद देंगे और साथ ही हम आप इसमें मेथी चामिश करेंगे हम बेच कुछें हल्के साथ मसल कर इसमें मेथी कामिश करेंगे अच्छी तरह तील पहार आपको है और मासाबा भी वरीकुल मैश हो जाए हैं अब मैश में डाल शामिल करेंगे आपको डाल मैने दिखाई किसमें खाली है कि कसर थे क्या मुरादिया है कि यह बिल्खुल यह नहीं कि आपको भूल रही है लेकिन थोड़ा सा प्रेस करके यह अच्छे गल चुकी है और अब मैं हरी मिर्चे डालूंगी इस तरह दू पुकड़े करके मैं आपको बताया कि मैं फिर टेस के लिए डाल रही है अब मैं आपको आपको प्रेस करेंगे अच्छे आपको प्रेस करेंगे पहले हमने तेज की आपको अच्छे आपको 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 जाले लिए रावनी की अप्रावादी के बचाएंगे नाजरीं ये देखें दाल अच्छी तरह इसमें मिक्स कर दिया हरा धर्या भी डाल दिया एक चीज जो ऑप्शनल है कुछ लोग इसे पसंद करते हैं कुछ नहीं पसंद करते हैं लेकिन चने की दाल अगर आप बनाएं तो उसमें ये जरूर डालें एक पर ये हेल्ट के जिसाब से भी तुछ दाल में जो बादूपन होता है चने की डाल में वो इसे हतम करता और ये है जूलियन कट्वी प्यास प्यास केरें प्यास कियों सौरी अधरत अधरत के थल्का सामिसद पानी गट शीटा मारे के से जम पर रखेंगे तकरीबन पाच मुटा के डाल में अच्छी तरह ये जो मसाला है वो मिक्स हो जाए बिल्कुल और हमारी दाल दयार है तकरीबन वन फोर्थ कप पानी तो है हम इसमें शामिस कर दाए है फोली सीज से गिरेवी सी भी आजाती है और ये पांच मिनेट के लिए रख रहें और फिर मैं आपको डिशाउट कर दे दिखाऊ लीजे नाजीम मज़तार मुफ चना दाल राबावा इस्टाइल दाहिए यार है सिंपल और इजी रेसिपी कोई ऐसा आपको मुश्किल काम नहीं करना इसमें फटा फट बन जाती है आई होब क्या आपको पसंद आई होगी पसंद आए तो लाइक का बटन तरह पाई ये शेर कीजिए अपने फैमली एंट फ्रेंट्स में इरफान बीटा जिना ने इसकी फर्माईश की थी उमीद है कि आपकी समझ में आगई होगी अगर आपको कोई सवाल मुझसे पूछना हो तो फील फ्री आप मुझसे पूछ सकते हैं इंशालला फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ अल्ला हाफिस